बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Chapter number ten trigonometric identities और उसकी नई एक्सरसाइज हम इस लेक्चर से स्टार्ट करने लगे हैं 10.3। ठीक है, तो 10.3 का क्वेश्चन नंबर वन से हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या है? क्वेश्चन नंबर वन है find the values of sine two alpha, cos two alpha और टेंजेंट टू अल्फ़ा। ठीक है, यानी कि double angle Identities की आपने वैल्यूज़ फाइंड करनी है, जबकि हमें इंफॉर्मेशन क्या गिवन है, इसका पार्ट वन है sine of alpha is equal to हमें गिवन है ट्वेल्व बाय थर्टीन। ठीक है, यानी कि साइन अल्फ़ा की वैल्यू हमें गिवन है और हमने फाइंड क्या करनी है, साइन ऑफ टू अल्फ़ा की value, cos of two alpha की वैल्यू और टेंजेंट टू अल्फ़ा की वैल्यू। और उसके अलावा हमें क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है, हमें गिवन ये है कि अल्फ़ा जो एंगल है वो कहाँ लाई करता है, ज़ीरो से पाई बाय टू के दरमियान। ठीक है, मतलब कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करता है। ज़ीरो से पाई बाय टू का मतलब क्या है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करता है। उसके बाद आपने वैल्यूज़ फाइंड करनी है तो आप देखते हैं साइन ऑफ टू अल्फ़ा किसके इक्वल होता है। सबसे पहले तो साइन ऑफ टू अल्फ़ा की वैल्यू हम फाइंड करते हैं ना, तो साइन ऑफ टू अल्फ़ा किसके इक्वल होता है, two sine alpha into cos alpha. ठीक है, तो इसमें हमें किस किस की वैल्यू चाहिए, साइन अल्फ़ा की वैल्यू चाहिए जो कि हमें पता है, हमें गिवन है। ठीक है, जो कि ट्वेल्व बाय थर्टीन है। उसके अलावा हमें किसकी वैल्यू चाहिए, कॉस अल्फ़ा की वैल्यू हमें चाहिए। तो कॉस अल्फ़ा की वैल्यू हमारे पास नहीं है तो हम यहाँ से निकाल लेते हैं। ठीक है, जो हमें गिवन वैल्यू है उससे हम निकाल लेते हैं। तो साइन अल्फ़ा क्या है, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि थोड़ा सा मिक्सअप ना हो ये। अब यहाँ से देखें तो साइन ऑफ अल्फ़ा किसके इक्वल होता है, वन माइनस कॉस, बल्कि हमने तो वैल्यू निकालनी है कॉस अल्फ़ा की। ठीक है, तो आइडेंटिटी से हम निकाल लेंगे cos alpha is equal to one minus sine square alpha का स्क्वायर रूट।
ठीक है, और साथ में क्या प्लस माइनस आएगा, और हमें एंगल पता है कि फ़र्स्ट क्वाड्रेंट पे लाई करता है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ये भी हमें पता है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ या trigonometric functions की वैल्यूज़ जो हैं वो पॉजिटिव होती हैं। ठीक है, तो यहाँ से फिर हम पॉजिटिव को सेलेक्ट करते हैं और नेगेटिव को नेगलेक्ट कर देते हैं। तो cos alpha is equal to क्या आ जाएगा, one minus sine square alpha. अच्छा, अब यहाँ से साइन अल्फ़ा की वैल्यू हम पुट कर देते हैं और कॉस अल्फ़ा की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। ठीक है, तो cos alpha is equal to क्या आ जाएगा, वन माइनस साइन अल्फ़ा क्या है ट्वेल्व बाय थर्टीन, और उसका हम स्क्वायर ले लेते हैं और उसके ऊपर होल स्क्वायर रूट भी है। तो यहाँ से हम इसकी वैल्यू फाइंड करते हैं one minus one forty four divided by one sixty nine का whole square root is equal to cos alpha. अच्छा, अब यहाँ से हम इसका एलसीएम लेते हैं तो one sixty nine minus one forty four, मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं इसको, twenty five divided by one sixty nine का स्क्वायर रूट, और ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट फाइव आ जाएगा और वन सिक्सटी नाइन का थर्टीन आ जाएगा। तो ये हमारे पास कॉस अल्फ़ा की वैल्यू आ चुकी है। क्या वैल्यू है, फाइव बाय थर्टीन। ठीक है, ये वैल्यू हम कहाँ पर यूज़ करेंगे, इसमें हम यूज़ करेंगे sine of two alpha is equal to two sine alpha cos alpha, क्योंकि साइन अल्फ़ा की वैल्यू हमें पता है, कॉस अल्फ़ा की वैल्यू हम फाइंड कर चुके हैं। ठीक है, तो इनकी वैल्यूज हम पुट करते हैं तो हमारे पास double angle आइडेंटिटी यानी कि साइन ऑफ टू अल्फ़ा की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर मैं पुट करने जा रहा हूँ sine of two alpha is equal to two sine alpha into cos alpha. तो यहाँ पर साइन अल्फ़ा हमें क्या गिवन है, twelve by thirteen, two into twelve by thirteen, और साथ में कॉस अल्फ़ा जो हमने फाइंड की है वो क्या है, फाइव बाय थर्टीन। ठीक है, तो अब इन सबको आपस में हम क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हमारे पास आ जाएगी साइन ऑफ टू अल्फ़ा की वैल्यू, तो जो कि होगी one twenty divided by one sixty nine. ठीक है, तो ये वैल्यू आ चुकी है हमारे पास साइन ऑफ टू अल्फ़ा की। अब आगे मज़ीद हम लेकर चलते हैं, आ, क्योंकि हमने फाइंड की साइन ऑफ टू अल्फ़ा, इसके अलावा हमने कॉस ऑफ टू अल्फ़ा भी फाइंड करना है, तो अब हम उसकी तरफ चलते हैं। Cos of two alpha is equal to किसके होता है, cos square alpha minus sine square alpha के।
ठीक है। तो यहाँ पर हमें कॉस अल्फ़ा की वैल्यू भी पता है, साइन अल्फ़ा की वैल्यू भी पता है। साइन अल्फ़ा तो हमें गिवन है ना क्वेश्चन में, उसके अलावा कॉस अल्फ़ा हम पहले ही फाइंड कर चुके हैं, ठीक है, जो कि फाइव बाई थर्टीन है जिसकी वैल्यू, तो उसका square minus twelve by thirteen जो हमें गिवन है वैल्यू, ठीक है, उसका भी स्क्वायर। तो यहाँ से हम twenty five by one sixty nine minus one forty four divided by one sixty nine is equal to क्या है, कॉस ऑफ टू अल्फ़ा। अच्छा, अब इसको हमने सॉल्व करना है, ठीक है। तो सिंप्लीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेते हैं, और एलसीएम क्या आएगा इसका वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। तो ऊपर क्या आएगा one twenty five minus one forty four, और इसका वैल्यू बनती है minus one one nine divided by one sixty nine is equal to cos of two alpha. तो ये डबल एंगल आइडेंटिटी कॉस की वैल्यू हम फाइंड कर चुके हैं, ठीक है। उसके अलावा हमें क्या कहा गया है फाइंड करने के लिए, टेंजेंट टू अल्फ़ा, यानी कि टेंजेंट की डबल एंगल आइडेंटिटी की वैल्यू हमने फाइंड करनी है। तो पहले तो मैं उसका फार्मूला लिख लेता हूँ कि वो होता किसके इक्वल है, उसमें हमें चाहिए क्या क्या होगा। Tangent two alpha is equal to two tangent alpha divided by one minus tangent square alpha, ठीक है। यानी कि हमें इसमें सिर्फ टेंजेंट अल्फ़ा की वैल्यू चाहिए। तो उसके लिए हम ऐसा करते हैं कि टेंजेंट अल्फ़ा की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं पहले। तो टेंजेंट अल्फ़ा आपको पता है साइन ओवर कॉस की फॉर्म में किसके किसके इक्वल होता है। तो tangent alpha is equal to sine alpha divided by cos alpha. अब यहाँ से हमारे पास साइन अल्फ़ा की वैल्यू भी है, ठीक है, जो कि क्या है ट्वेल्व बाय थर्टीन हमें गिवन है, और उसके अलावा कॉस अल्फ़ा की वैल्यू हम फाइंड कर चुके हैं फाइव बाय थर्टीन। तो यहाँ से थर्टीन थर्टीन से कैंसिल आउट हो गया और हमारे पास टेंजेंट अल्फ़ा की वैल्यू आ चुकी है, tangent alpha is equal to twelve by five. अच्छा, आगे अब टेंजेंट अल्फ़ा की वैल्यू आ चुकी है, अब हम इसमें पुट कर देंगे, ठीक है, टेंजेंट ऑफ टू अल्फ़ा में, तो हमारे पास टेंजेंट ऑफ टू अल्फ़ा की वैल्यू आ जाएगी। तो ये बनेगा two into tangent of two alpha is equal to two into twelve by five divided by one minus twelve by five का होल स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसको आगे मज़ीद सिंप्लीफाई कर लें, तो ट्वेल्व टू ज़ा twenty four divided by five whole divided by one minus one forty four divided by twenty five, और इसका नीचे वाले का हम एलसीएम ले लेते हैं जो कि ट्वेंटी फाइव आएगा, ठीक है। तो ऊपर न्यूमरेटर तो उसी तरह से लिखते हैं, one minus forty four, बल्कि इसका हमने एलसीएम लेना है तो ये बनेगा ट्वेंटी फाइव, इसका एलसीएम आएगा ट्वेंटी फाइव और साथ में ऊपर क्या आएगा twenty five minus one forty four और उसके साथ फिर क्या बनेगा twenty four divided by five divided by तो twenty five minus one forty four. तो इसको सिंप्लीफाई अगर हम करें तो हमारे पास रिज़ल्ट क्या आता है twenty four multiply five divided by minus one one nine, ठीक है। तो यानी कि इसका फाइनल रिज़ल्ट जो आएगा हमारे पास one twenty divided by one one nine और साथ में माइनस का साइन, ठीक है। तो ये हमारे पास आ रही है टेंजेंट ऑफ टू अल्फ़ा की वैल्यू। इसको मैं दोबारा से लिख देता हूँ, tangent of two alpha is equal to किसके है minus one twenty divided by one one nine, ठीक है। तो ये हमने जो है double angle identity, sine of two alpha, cos of two alpha और टेंजेंट ऑफ टू अल्फ़ा, तीनों की हमने वैल्यूज़ फाइंड कर ली, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर वन था, उसका पार्ट नंबर वन। अब हम देखें सेकंड पार्ट जो है वो भी बिल्कुल सेम है, उसमें आपको कॉस अल्फ़ा की वैल्यू गिवन है, ठीक है। तो बाकी वैल्यूज़ आपने फाइंड करनी है, तो साइन अल्फ़ा वहाँ से आप फाइंड कर लेंगे आइडेंटिटी से। साइन कॉस अल्फ़ा किसके इक्वल आ जाएगा one minus sine square alpha का स्क्वायर रूट, ठीक है। साइन स्क्वायर अल्फ़ा आपने साइन अल्फ़ा निकालना होगा उसमें, ठीक है, क्योंकि कॉस अल्फ़ा गिवन है तो sine alpha is equal to one minus cos square alpha का स्क्वायर रूट। तो बाकी प्रोसीजर उसका सेम है, ठीक है। तो अब हम ऐसा करते हैं कि क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। Question number two, question number two क्या है, प्रूव द फॉलोइंग आइडेंटिटीज़, यानी कि हमें आइडेंटिटीज़ गिवन है तो हमने उसको प्रूव करना है। तो आइडेंटिटी है क्या, पहली आइडेंटिटी है जी cot alpha minus tangent alpha is equal to two cot two alpha. ये आइडेंटिटी हमें गिवन है, इसको हमने प्रूव करना है। तो चले हम प्रूव करते हैं। हम ऐसा करते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं और उससे फिर हम राइट हैंड साइड बनाते हैं, ठीक है। ऑपरेशंस उस पर परफॉर्म करते हैं और उससे हम राइट हैंड साइड बनाने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले तो हम ऐसा करते हैं कि इसको साइन ओवर कॉज और कॉज ओवर साइन की फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। जो कॉट है वो कॉज ओवर साइन हो जाएगा, cos alpha over sine alpha, क्योंकि साइन ओवर कॉज और कॉज ओवर साइन की फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद उसको सॉल्व करना, उसके ऊपर डिफरेंट फार्मूलाज अप्लाई करना आसान हो जाता है, इसलिए हम इसको हमेशा जब भी आपने सिंप्लीफाई करना हो, टेंजेंट की फॉर्म में कोई एक्सप्रेशन हो या कॉट की फॉर्म में एक्सप्रेशन हो, तो उसको साइन ओवर कॉज या कॉज ओवर साइन में कन्वर्ट कर लिया करें, ठीक है। तो यहाँ से सबसे पहले मैंने कॉट को कन्वर्ट किया कॉज ओवर साइन में और टेंजेंट को कन्वर्ट किया साइन ओवर कॉज में। तो अब ऐसा करते हैं कि इसका हम एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम क्या आएगा, sine alpha into cos alpha, ठीक है, और इसके न्यूमरेटर में क्या आ जाएगा, cos alpha into cos alpha minus sine alpha into sine alpha, ठीक है। अच्छा, अब ये देखें, ये कॉस अल्फ़ा कॉस अल्फ़ा से मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये बन जाएगा कॉस स्क्वायर अल्फ़ा, और साइन अल्फ़ा साइन अल्फ़ा से मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये बन जाएगा साइन स्क्वायर अल्फ़ा, और डिनोमिनेटर में तो सेम रहेगा sine alpha into cos alpha. तो ये लेफ्ट हैंड साइड को ही हम आगे लेकर चल रहे हैं, ठीक है, उसी को सॉल्व कर रहे हैं। तो अभी तक तो ये कॉस की फॉर्म में ही है, कॉस और साइन की फॉर्म में है, ठीक है। तो अब ऐसा करते हैं, देखें cos square alpha minus sine square alpha आप याद करें तो ये किसके इक्वल होता है, ये होता है, देखें double angle identity cos of two alpha की क्या होती है, cos square alpha minus sine square alpha होती है। तो यानी कि हम इसकी जगह cos of two alpha use कर सकते हैं, कॉस ऑफ टू अल्फ़ा, और डिनोमिनेटर में उसी तरह से sine of alpha into cos of alpha. अच्छा, अब एक और चीज़ ये है कि आप डिनोमिनेटर में अगर देखें तो इसके साथ अगर मैं शुरू में टू लगा दूं तो ये क्या बन जाएगा, two sine alpha cos alpha, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं टू लगा दूं तो क्या बनेगा, two sine alpha cos alpha, तो जो कि किसके इक्वल होता है, double angle identity sine की बन जाएगी ये, ठीक है, यानी कि उसकी जगह फिर हम sine of two alpha use कर सकेंगे। तो ऐसा करते हैं कि जब डिनोमिनेटर में भी टू लगाना है तो फिर न्यूमरेटर में भी लगा लेते हैं ताकि इक्वेशन या एक्सप्रेशन को फ़र्क ना पड़े। Multiply by two and divided by two, ठीक है। तो अब ऐसा करते हैं, इसको मज़ीद हम सॉल्व करते हैं। तो two cos two alpha numerator को उसी तरह से रहने देते हैं, डिनोमिनेटर को हम चेंज कर लेते हैं। Two sine alpha cos alpha है जो कि इक्वल किसके होता है, साइन ऑफ टू अल्फ़ा के, साइन ऑफ टू अल्फ़ा के, ठीक है। अब आप आगे देखें ये कि टू तो उसी तरह से आ जाएगा, sine two alpha over cos cos two alpha over sine two alpha किसके इक्वल होता है, कॉट टू अल्फ़ा के, ठीक है। तो आप राइट साइड अगर आप अपनी इक्वेशन जो गिवन इक्वेशन है उसके देखें तो two cot two alpha ही है, तो यही हमने प्रूव करना था।
ठीक है, इसमें हमने किया क्या, कॉस ओवर साइन और साइन ओवर कॉस की फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया, फिर एलसीएम ले लिया। एलसीएम लेने के बाद जो जो फॉर्म बनती गई वो हम बनाते गए और एंड पे जाके हमारे पास राइट हैंड साइड बन गई। तो ये हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड थी, ठीक है, जो कि इक्वल आ चुकी है राइट हैंड साइड के। तो यहाँ से हमारी इक्वेशन या इसको आइडेंटिटी आप कह लें प्रूव हो चुकी है, तो हम इसको कहते हैं जी प्रूव्ड। तो अब हम ऐसा करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू तो सॉल्व हो चुका। क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें भी हमने प्रूव करना है आइडेंटिटी को। तो आइडेंटिटी है क्या, sine of two alpha divided by one plus cos of two alpha is equal to tangent of alpha. मतलब कि हमने जो sine of two alpha over one plus cos two alpha को इक्वल प्रूव करना है किसके, टेंजेंट अल्फ़ा के। तो हम किस तरह से प्रूव कर सकते हैं देखते हैं। लेफ्ट हैंड साइड सबसे पहले हम ले लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड क्या है, sine of two alpha, sine of two alpha divided by one plus cos two alpha. ठीक है, तो यहाँ से देखें साइन ऑफ टू अल्फ़ा किसके इक्वल होता है, साइन ऑफ टू अल्फ़ा जो है डबल एंगल आइडेंटिटी है साइन की, तो यहाँ से हम इसकी आइडेंटिटी यूज़ कर सकते हैं जो कि इक्वल होती है two sine alpha into cos alpha के। ठीक है, तो वन प्लस डिनोमिनेटर में भी कॉस की डबल एंगल आइडेंटिटी यूज़ हो रही है, तो वो हम यूज़ कर लेते हैं जो कि इक्वल होती है cos two cos square alpha minus one. ठीक है, तो यहाँ से आप देखें तो न्यूमरेटर तो चलें उसी तरह से हम रहने देते हैं, two sine alpha cos alpha ही रहने देते हैं। ठीक है, तो two sine alpha into cos alpha divided by, अब डिनोमिनेटर में देखें ये पॉजिटिव वन है और ये नेगेटिव वन है, ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो बाकी जो टर्म हमारे पास बचेगी वो क्या है, टू कॉस स्क्वायर अल्फ़ा। ठीक है, तो यहाँ से अब एक कॉस हम कैंसिल कर देते हैं, यानी कि ये कॉस जो है इस स्क्वायर से कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि ये दो कॉस आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं ना डिनोमिनेटर में, तो ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। तो बाकी टर्म्स हमारे पास क्या बचेंगी, बाकी टर्म्स हमारे पास बचेंगी two sine alpha divided by two cos alpha. ठीक है, उसके अलावा टू टू से कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो sine alpha over cos alpha बचा हमारे पास, sine alpha over cos alpha, जो कि किसके इक्वल होता है, टेंजेंट ऑफ अल्फ़ा के इक्वल होता है। तो ये देखें हमारी जो गिवन इक्वेशन है या गिवन आइडेंटिटी है उसकी राइट हैंड साइड भी टेंजेंट ऑफ अल्फ़ा ही है, ठीक है। मतलब कि हम प्रूव कर चुके हैं इसको, इस इक्वेशन को। तो यहाँ से हम लेफ़्ट हैंड साइड लेकर चले थे और ये इक्वल आ चुकी है राइट हैंड साइड के, यानी कि left hand side is equal to right hand side. तो लेफ़्ट हैंड साइड थी क्या, लेफ़्ट हैंड साइड है जी sine two alpha over sine two alpha over one plus cos two alpha is equal to tan alpha, ये हम प्रूफ कर चुके हैं, ठीक है। तो यही हमने इस क्वेश्चन में प्रूव करना था। तो यहाँ पर तो हम आ, इसको हमने किया कैसे ये थोड़ा सा हम देख लेते हैं दोबारा से कि सबसे पहले तो हमारे पास क्या आ रहा था, लेफ्ट हैंड साइड क्या थी, sine two alpha over one plus cos two alpha. दोनों न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी हमारे पास जो है डबल एंगल आइडेंटिटीज़ बन रही थी, ठीक है। तो उसकी जगह हमने वो आइडेंटिटीज़ उसकी यूज़ की, ठीक है, उसकी वैल्यूज़ यूज़ की, साइन टू अल्फ़ा की two sine alpha cos alpha, उसके अलावा कॉस टू अल्फ़ा की डिनोमिनेटर में यूज़ की two cos square alpha minus one, ठीक है। तो यहाँ से जो है डिनोमिनेटर में से वन जो है वो कैंसिल आउट हो गए क्योंकि एक पॉजिटिव वन था एक नेगेटिव वन था। उसके बाद हमारे पास जो है कॉस आपस में कैंसिल आउट हो गए, ठीक है। तो हमारे पास बाकी क्या टर्म्स बची, साइन ओवर कॉस, और साइन ओवर कॉस आपको पता है किसके इक्वल होता है, टेंजेंट ऑफ अल्फ़ा के। तो यहाँ से हमारे पास ये तीसरा सवाल भी ख़त्म हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस लेक्चर को भी ख़त्म करते हैं और नेक्स्ट लेक्चर से हम नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे।